जय हिंद दोस्तों, welcome back to the channel shooter on returns. और आज जो अनबॉक्सिंग होने वाली है और डिटेल रिव्यू जो होने वाली है वो होने वाली है SDB SNIPERNITRO की। तो देखिए हमारे पास ये काफ़ी बड़ा बॉक्स पहुंच चुका है SDB SNIPERNITRO। तो लेट्स अनबॉक्स इट, देखते हैं क्या है बॉक्स कंटेंट और क्या निकलता है इसमें से प्रोडक्ट। लेट्स सी दोस्तों, वीडियो में बने रहिए, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा SDB SNIPERNITRO के बारे में। ये वीडियो लंबी ज़रूर हो सकती है, ठीक है, आ, क्योंकि काफ़ी सारे डिटेल्स इसमें मैं देने वाला हूँ, तो लंबी ज़रूर हो सकती है, बट आप इसको पूरा वॉच ज़रूर करना सो डैट आपको सारा कुछ जो SDB SNIPERNITRO के बारे में जो कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाए। तो दोस्तों ये So here we have the SDB Sniper Nitro. तो चलिए फटाफट इसका सिनेमैटिक कुछ एंजॉय करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं इसका डिटेल्ड रिव्यू, क्या है ये गन और क्या इसका है रिव्यू, इसके बारे में सब कुछ जानते हैं। लेट्स सी। सो दोस्तों, here we have the, uh, our brand new SDB SNIPERNITRO। तो चलिए इसके बारे में कुछ बात करते हैं। सबसे पहला जो चीज़ मैं मेंशन करा दूं, ये देखिए नाइट्रो पे लग चुका है जंग। क्यों लग चुका है? गन की गलती नहीं है, थोड़ा सा यूज़ करके और इसको डाल दिया गया था डायरेक्टली बिना किसी ऑयलिंग के लिए, ऑयलिंग किए हुए, इस वजह से ये ऐसा कुछ हो चुका है। और अभी चल रहा है मानसून का टाइम, तो ये होना लाजमी है। चलिए आगे बात करते हैं। तो ये गन जो है अभी मैंने प्लेस कर रखा है PLINK SPORTS के ई जेड जीरो पे, जिसका रिव्यू वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बैरल से। ये गन ब्रेक बैरल की कैटेगरी में आने वाला इंडिया में टॉप मोस्ट में काउंट होता है। ये गन के कंपैरिजन में एक दो गन ही है इंडिया में जो इस बजट में आते हैं, लाइक एन एक्स टू हंड्रेड और एक दो गन्स और हो सकती हैं, बट इसके लेवल में सिर्फ एक एन एक्स टू हंड्रेड ही आता है। आपका बहुत ही बढ़िया इसमें फ्रंट साइड दिया हुआ है जो कि फाइबर ऑप्टिक नहीं है, बट फिर भी अच्छा काम करता है। उसके बाद इसका जो बैरल है वो 16 इंच का point one seven seven grooved barrel है और ये काफी अच्छी एक्यूरेसी निकाल देता है। एक्चुअली में काफी अच्छी बैरल है ये, ठीक है। अच्छे से इंपोर्टेड पैलेट को भी सपोर्ट करता है और इंडियन पैलेट्स भी अच्छे चलाता है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं तो आपके पास है एक रियर साइड जो कि एडजस्टेबल है, दोनों ही विंटेज एलिवेशन और दोनों ही ये काम में आता है। आपको लेफ्ट राइट भी होता है और आपका अप डाउन भी इस नॉब से होता है। एक बुरी चीज है इस साइड के बारे में कि इसमें थोड़ा सा प्ले है और बिल्ड क्वालिटी काफी खराब है इसकी comparison to N X two hundred या कोई भी एयर राइफल। इसको थोड़ा सा आपको मेटलिक देना चाहिए था, या फिर अगर आपको फाइबर देना ही चाहिए था तो थोड़ा अच्छा क्वालिटी का फाइबर इस्तेमाल करना चाहिए था। थोड़े से जो अच्छे क्वालिटी के, जैसे आपने ट्रिगर गार्ड पे इस्तेमाल किया है वैसे अगर यहाँ पे इस्तेमाल किया होता तो ये काफ़ी अच्छा आपको रिजल्टेंट दे देता और काफ़ी अच्छा एक रिव्यू निकल के आता है। ये इसकी एक कमी है। उसके बाद यहाँ आपका बैरल पे कुछ मेंशन है। उसके बाद इधर आ जाते हैं तो ये जो ट्यूब है इसमें है पैक्ड नाइट्रो पिस्टन, ठीक है। नाइट्रो पिस्टन बता दो दोस्तों जिसको नहीं पता है, ये एक अलग टेक्नोलॉजी है जो कि स्प्रिंगर से थोड़ा सा हटके है। इसमें कम रिक्वायल, कम वाइब्रेशन और बेटर एक्यूरेसी आपको निकल के आ पाती है और लॉन्ग लास्टिंग है। जैसे कि आपको जैसे स्प्रिंग है हज़ार दो हज़ार शॉट के बाद वो खराब हो जाती है, ये नहीं होती है। ये है एस डी बी का लोगो। सबसे बढ़िया बात इसका जो स्टॉक है, देखिए अभी ये ब्रीच स्टॉक में भी आने लगा है, but this model is not from breech stock, ये नॉर्मल स्टॉक है आपका सिंपल वुड का, बट इस पे जो इनग्रेविंग है ये देखिए कितनी फाइन की हुई है, लगता है जैसे कोई इंपोर्टेड राइफल है लाइक डायना एंड ऑल। हाँ उसकी कंपेयर की नहीं है बट फिर भी काफ़ी अच्छी है। इसका जो ट्रिगर सिस्टम आप देख पा रहे हैं, मुझे लगता है कि इस बजट रेंज में सबसे बेस्ट ट्रिगर ये बना के देता है। हालांकि बीच में कुछ प्रॉब्लम्स आई थी, ये ट्रिगर ऑटोमेटिक कभी-कभी फायर नहीं कर रहे थे और कभी-कभी ऑटोमेटिक फायर कर रहे थे, तो उसका सॉल्यूशन मैंने यूट्यूब वीडियो बना के दिखाया हुआ है कि इसको आप घर बैठे कैसे सॉल्व कर सकते थे। ये सिंपल छोटा सा प्रॉब्लम था, कचरा जाने के कारण ये ब्लॉक हो जा रहा था। अभी मेरा गन रिमेन अनलोड है और कोई भी इसमें पैलेट्स इनसाइड नहीं है।
तो ये जो ट्रिगर है परफेक्ट टू स्टेज है। मैं इसकी सेकंड वीडियो लाऊँगा तो इसमें आपका ट्रिगर का रिव्यू दिखाऊँगा कि ये कैसा काम कर रहा है, उसमें मैं शूट करके भी इसको दिखाऊँगा। उसके बाद जो आता है यहाँ 11 एम mm का आपका डवटेल रेल है, जो कि ठीक है, इसके बारे में कुछ शिकायतें सुनने को मिली है, बट फिर भी ठीक है, scope अच्छे से सपोर्ट कर लेता है। उसके बाद तीन स्टॉपर पिन है जो कि एन एक्स टू हंड्रेड में एक ही है, तो यहाँ थोड़ा सा प्लस पॉइंट लेके चला जाता है। फिर इधर जब आते हैं तो सेम यहाँ पे आपको चिकरिंग मिलती है, बहुत अच्छा फाइन क्वालिटी का डिजाइन के लेजर कटर से किया हुआ है। उसके बाद आपको एक अच्छा क्वालिटी का, रियली में अच्छा क्वालिटी का एक आपको बट पैड मिलता है, ठीक है। फिर इस राइफल की जब बात करते हैं तो इसका जो पावर निकल के आता है वो अंडर 20 जूल्स होता है, आपको अच्छे एक्यूरेसी के साथ। 20 जूल्स मतलब करीब करीब ये 850 FPS क्लैम कर देता है। 850 पे भी नहीं पहुँच पाता है, 800, 750, 760, 780 ऐसे ही रहता है। जो कंपनीज क्लेम करती है मेरा गन 1200 FPS देता है, दे आर कंप्लीटली फेक दोस्तों। वो जो FPS चेक होता है वो चेक होता है फास्ट फ्लाइट्स पैलेट्स पे, जो कि मेनली प्लास्टिक स्कर्ट्स के पैलेट होते हैं, जो कि बहुत हल्के 5 गेन 6 ग्रेन के पैलेट्स होते हैं, तो उस पे मे भी ये 1200 जा सकती है, 1200 उस पे भी नहीं जाएगी, फिर भी कंपनी लिखती है तो वो गलत है, वो नहीं जा सकता। 1200 FPS ब्रेक बैरल के लिए बहुत ही टफ काम है, कोई अगर जाता भी है तो वो इतना सस्ता ब्रेक बैरल नहीं हो सकता है। इस बातों को आप लोग समझें। अगर आप लोग हड़बड़ी में और बिना जानकारी का अगर चीजें खरीद रहे हैं तो फिर आपको ये चीजें देखने की जरूरत है। अब बात रही कि इस राइफल को खरीदना क्यों है और इसको ना खरीदे तो दूसरा हमारे लिए कौन सा ऑप्शन हो सकता है। तो इसको खरीदने का दो तीन मेनली रीजन है। फर्स्ट थिंग, इसका जो पावर है और शॉर्ट कंसिस्टेंसी है वो काफी अच्छी है और काफी अच्छा ये पावर निकाल के दे देता है। दूसरा चीज है, इसमें जो बट स्टॉक है ये काफी अच्छे क्वालिटी का बनाया हुआ है और चिकरिंग इस पे काफी अच्छी है और वुडन फिनिश में ये काफी प्रीमियम लगता है और हैंड में पकड़ने में भी प्रीमियम लगता है। हालाँकि इस, इसका एक ड्रॉबैक है जो कि है आपका कि इसमें आपको वेट थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है, बट वेट का आप अगर मैनेज कर सकते हैं, थोड़ा बहुत ही इंक्रीज होता है, तो ये राइफल काफी अच्छी है इसको खरीदने के लिए। सेकेंड रीजन है। थर्ड रीजन है कि इसका बैरल क्वालिटी बेस्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, एन एक्स टू हंड्रेड का बैरल क्वालिटी ऑब्टेन नहीं कर सकता है अभी, अभी उस कंपेयर का नहीं है ये, बट फिर भी इस पे वर्क हो रहा है तो ये मे बी उस लेवल का भी पहुँच जाए, बट बैरल क्वालिटी इतनी भी बुरी नहीं है। अगर ये गन आपको नहीं लेना है तो दूसरा कौन सा ऑप्शन है, that is the N X two hundred. N X two hundred इससे बेटर बैरल क्वालिटी में आता है और थोड़ा सा उसका प्रीमियम और बॉडी बिल्ट जो क्वालिटी है वो थोड़े अच्छे क्वालिटी के प्रोडक्ट्स इस्तेमाल हुए हैं। उसका रियर साइड मेटालिक है जो कि एक बहुत अच्छी बात है, उसमें भी फाइबर ऑप्टिक नहीं आता है, बट बहुत अच्छी बात है कि वो मेटालिक रियल साइट है, ठीक है। तो वो रियर साइट आपको थोड़ा सा स्टिफनेस देता है। ये कई बार मैंने टूटते देखा है और बहुत लोगों को ये भेजा है। हाँ, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड का उसका आता है, इसका थ्री हंड्रेड का दोनों सेट आ जाता है। बट, बट मैं एक चीज मेंशन करना चाहूंगा कि वो सिक्स हंड्रेड का भले ही आता होगा, बट वो टूटता नहीं है, ना ही खराब होता है, वो बेटर क्वालिटी का है। इसका ग्रूव भी काफ़ी अच्छा है बैरल का, और बैरल का इंटैक्ट भी काफ़ी अच्छा है। पकड़ने में जो फील है ये सब मैं थोड़ा सा आपको फ्रंट कैमरा पे करके बताऊंगा कि पकड़ने में और कंधे पे लगाने में क्या जो फील ये देता है प्रीमियमनेस का, वो चीज़ मैं आपको अभी करके और बताता हूँ। तो दोस्तों मैं पकड़ने की <clears throat> सॉरी, तो दोस्तों ये मैं पकड़ने की कुछ फील बता रहा था आपको। तो देखिए शुरू से अंत तक क्या इंटैक्ट राइफल है, बिल्कुल ये बिल्कुल प्रीमियम क्वालिटी आपको फिनिश देता है। ट्रिगर सिस्टम काफ़ी अच्छा है जैसा कि मैं आपको बता रहा था। तो ये चीज़ें तो देखिए जैसे आप इसको होल्ड करते हैं ना तो एक प्रीमियमनेस फील आती है, बट बल्कीनेस की बात करें तो उतना कुछ खास नहीं है। अगर आप uh, इसका सेंटर ऑफ मास ढूंढ के और यहाँ अगर आप होल्ड करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा आपको निकल के आता है। ये देखिए काफ़ी अच्छा कंधे पे फिट होता है। इसका रिकॉइल पॉइंट मैं फिर से तारीफ करूंगा कि काफ़ी अच्छा है और इसका लुक एंड फिनिश भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। देखिए कितना सॉलिडिटी एकदम ये बॉडी से चिपक के बिल्कुल वेल स्टेबल्ड और वेल डिजाइंड राइफल है ये, बिल्कुल परफेक्टली। हाँ, ये चीज जो है, ये चीज जो चिक पैड है, इसको थोड़ा सा ये फ्लैटी साइड में कर सकते थे, ये थोड़ा सा ज्यादा कॉर्निश टाइप फील होता है। यहाँ इस पे लगने का आ, वो रहता है, थोड़ा सा इस पे आ, रखने में वो फील नहीं आता है जो कि इम्पोर्टेड राइफल्स में आता है। इसको अगर थोड़ा अगर कंपनी वो कर ले, पहला वीडियो आपने देखा होगा तो इस पे मैंने वो लगाया हुआ था, इस पे थोड़ा सा मैंने रबड़ाइज्ड वो लगाया हुआ था ताकि ये थोड़ा सा वो दिखे। एक हमारे सब्सक्राइबर थे उनको वो गन भेजा हुआ था मैंने लगा के, तो वो जब रबड़ाइज्ड बट पैड मैंने लगाया हुआ था इस पे तो वो काफ़ी अच्छा, या फिर PLINK SPORTS के तरफ से भी आता है आपको इस पे लगाने के लिए, जो कि चिकरेस्ट काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करता है, तो वो भी आप लोग प्रीफर कर सकते हैं। तो ये है कुछ आपका SDB SNIPERNITRO। देखिए तो अगले वीडियो में इसका शूटिंग रिव्यू जरूर आएगा, 10 मीटर पे इसका ग्रुपिंग करके देखेंगे कुछ अच्छे पैलेट से, और देखते हैं कि इसका क्या रिजल्ट रहता है। और फिर देखिए ये अगर SNIPER NITRO आपको खरीदनी है तो इसका जो रेट है ये 12,500 का मिलता है आपको। तो ये आपको हमारे वेबसाइट से मिल जाएगा, हमारा वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
shooter unknown dot in और WhatsApp group हमारा ज्वाइन कीजिए, जो कि है shooter unknown returns family के नाम से। उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल से ना भूले। सेकेंड पार्ट के लिए बिल्कुल से इंतजार कीजिए, क्योंकि इसका वीडियो आने वाला है। जिसको जो जो कंफ्यूजन है इस वीडियो के कमेंट में डाले, अगले कमेंट में, अगले वीडियो में इसको हम क्लियर करेंगे, ठीक है। और scope लगाने के लिए काफ़ी मल्टीपल वीडियोस मैंने बना चुके हैं, तो ऐसा कोई लगता नहीं है कि मुझे ज़रूरत है इस पे scope लगा के और दिखाने का, ठीक है। मैं प्रीफर ओपन साइट ही करता हूँ ब्रेक बैरल पे, तो इसको ब्रेक बैरल को हम ओपन साइट से ही शूट करके देखेंगे। उसके बाद थोड़ा सा इसका लोडिंग एफर्ट का बात कर लें तो कि लोडिंग एफर्ट क्या है। देखिए जो ये है, ये फर्स्ट ब्रेक है, ठीक है। आपको कुछ सेफ्टी फीचर्स भी मैं बताता हूँ कि आपको गन को लोड कैसे करना है। जो लोग ऐसे करके और लोड करते हैं ना, ये गलत तरीका है, इससे आपका बैरल छूट जाएगा। बैरल छूटेगा तो ये टेढ़ा हो जाएगा, ठीक है, ये उचक जाएगा, फिर आपका गोली डाउन ही नहीं आएगा, वो ऊपर ऊपर ही जाता रहेगा, ठीक है। तो ऐसा आप बिल्कुल ना करें, ये आपको सर पे भी मार सकता है, ठीक है। तो आप कभी भी ये जो पैर है ना, ये थाई, थाई पे अपने इस बट पैड को रखें, ठीक है, थाई पे रख के फिर इसको ऑल द वे नीचे लेके आए जब तक ये कट बोल के लॉक नहीं होता। तभी भी इसको आपको छोड़ना नहीं है। आपको जब भी पैलेट डालना है तो ये देखिए ऐसे आपको इस हैंड से पकड़ के यहाँ पैलेट डालना है, फिर आपको ये झटके से लोड नहीं करना है, आराम से लाना है और आराम से यहाँ से लोड करना है। बिल्कुल ये देखिए बिल्कुल आराम से जाएगा, ऐसे करके आप दबा भी सकते हैं, ये आराम से जाएगा, ठीक है। ऐसे करके आप दबा देंगे तो भी ये जाएगा, और थोड़ा सा मार देंगे थोड़ा सा तो ये चला जाएगा। कोई इसमें ज्यादा देखिए थोड़ा सा मारे, ये देखिए बस थोड़ा सा ऐसे बस दबा दिए, इजी ब्रेक है, आराम से जाता है। तो ये आप लोग करने की कोशिश ना करें कि झटका से मार रहे हैं ऐसा कुछ। और उसके बाद आपका ट्रिगर सिस्टम टू स्टेज है। तो चलिए मैं एक, एक पैलेट डाल देता हूँ और सेफ रेंज में इसको फायर करके ट्रिगर का ब्रेक दिखा देता हूँ, ठीक है। इधर मेरा काफ़ी सेफ रेंज है और इधर दीवार पे ही मैं निशाना लगाऊंगा, ठीक है। तो एक पैलेट पहले मैं डाल लेता हूँ। चलिए मैंने एक पैलेट लोड कर लिया है, ठीक है। देखिए अब इसका इधर मेरा काफ़ी खाली रेंज है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मैं सेफ डायरेक्शन में मैंने कर दिया है। ये ट्रिगर लॉक है, ठीक है। ये ऑटोमेटिक आता है आपको एन एक्स टू हंड्रेड में, बट इसमें ऑटोमेटिक ना आके इसमें मैनुअली आता है, ठीक है। तो ये मैनुअली लॉक कर दिया मैंने, तो ये ट्रिगर फायर नहीं होगा। और जो ये, ये जो है देखिए मैं आपको फायर करके दिखाता हूँ, ये प्रॉपर टू स्टेज ट्रिगर है। देखिए ये first stage, first stage, first stage, देखिए फर्स्ट स्टेज और ये सेकंड स्टेज में देखिए कितना जल्दी ब्रेक होता है।
देखिए this is the trigger trigger system of the SDB sniper nitro, जो कि इस इस जो बजट रेंज में आता है और इस सेगमेंट में सबसे बेस्ट ट्रिगर मैं अभी तक का मानता हूँ। हाँ, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हुई थी इसमें, जो कि इजीली सॉल्व हो जाती है, कोई ऐसा बड़ा चीज़ है नहीं। तो आप लोग जाके वीडियो देख सकते हो यूट्यूब पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लोग इसका वीडियो भी देख सकते हो। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल से मत भूलिए। नोटिफिकेशन बेल जरूर से ऑन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट जो इसका है हमारे चैनल का वो आपको मिलता रहे। जो भी आपको सेकेंड हैंड प्रोडक्ट्स हैं बेचना है या फिर खरीदना है या फिर न्यू प्रोडक्ट खरीदना है, WhatsApp ग्रुप पे बातें चलती रहती है और WhatsApp ग्रुप पे ही सारा अपडेट आपको मिलता है। यूट्यूब पे रेगुलरली अपडेट हम नहीं कर सकते हैं, तो इसके वजह से आप WhatsApp ग्रुप ज्वाइन कर लेने से आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहेगा। Instagram को भी फॉलो करने ना भूलें, shooter_unknown_official के नाम से हमारा Instagram हैंडल है, तो उस पर भी जाके आप लोग फॉलो जरूर से कर लें। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।